नमस्कार शिक्षार्थियों, आप सबका स्वागत है। आज जो है का जो प्रोग्राम है वो है Azadi Ka Amrit Mahotsav और ये महोत्सव जो है पूरा देश मना रहा है और ये महोत्सव जो है 12 मार्च 2021 से शुरू हुआ, जब दांडी मार्च जो हमारे, जब गांधी जी ने दांडी की यात्रा शुरू की थी तब से इसको मतलब उस तिथि से इसको मनाया जा रहा है। 2021 से इसको मनाना शुरू किया गया और 15 अगस्त 2023 तक इस महोत्सव को मनाया जाएगा। इस महोत्सव में जो है प्रगतिशील भारत की संस्कृति और उपलब्धियों के गौरवशील इतिहास के बारे में मतलब मनाने के लिए भारत की एक पहल है कि किस तरीके से हमारा गौरवशील इतिहास था, उसको, उसको हम ये कह सकते हैं कि इतिहास के पन्नों को दोबारा पलटने की ज़रूरत है और उसमें हम देखेंगे कि हमारा किस, हमने जो अगले ये जो 75 वर्ष होने वाले हैं इसमें हमारे भारत ने किस प्रकार विकास किया और उस 75 वर्ष में हम, वर्ष में हम कहाँ से कहाँ आ गए हैं और हमारा क्या इतिहास रहा है। आज इस विषय पर हमारे साथ चर्चा करने के लिए साहनी जी हैं। साहनी जी एक रिटायर्ड टीचर हैं और इस, ये जो महोत्सव है इसके तहत हमारा जो संस्थान है यानी कि National Institute of Open Schooling हर महीने विभिन्न, विभिन्न कार्यक्रम करा रहा है, विभिन्न गतिविधियां करा रहा है। हम इसी, इसी के संबंध में हम जो है जुलाई में दो लेक्चर कराएंगे, जैसे आज 27 में लेक्चर है, एक इसी के विभिन्न विषय पर दूसरे विषय पर हम जो हैं जो 23 तारीख को लेक्चर कराएंगे, फिर हम 2 अगस्त को भी एक, एक इस तरह का हम लेक्चर का रखेंगे जिसमें हम अपने शिक्षार्थियों को ये बताने की कोशिश करेंगे कि सम, बताने का और उन चीज़ों को उजागर करने की कोशिश करेंगे जिसमें हमारे ये जो 75 वर्ष होने वाले हैं उसमें हमारा वर्ष जो भारत है वो कहाँ से कहाँ आ गया और उसका क्या इतिहास रहा। आज का जो विषय है वो है विभिन्न राज्यों, मतलब जो है विभिन्न राज्यों के जो क्षेत्र हैं उनकी विकास गाथा यानी कि growth stories of different regions. इस पर हमारे साथ चर्चा करने के लिए साहनी जी जैसा मैंने बताया, और सबसे पहले सर हम आपसे बात करना चाहेंगे कि नॉर्थ ईस्ट के बारे में अगर हम बात करें तो नॉर्थ ईस्ट में मतलब किस तरह का आ, आ, मतलब विकास हम देखने को मिलता है, क्योंकि आजकल नॉर्थ ईस्ट पे काफ़ी चर्चा चल रही है। और उससे पहले हम ये जानना चाहेंगे कि विकास होता क्या है, मतलब हम किस चीज़ को विकास कहते हैं और विकास कौन-कौन से क्षेत्रों में होता है, कुछ ये हमारे शिक्षार्थियों को बताने का कष्ट करें।
निश्चित रूप से सबसे महत्वपूर्ण बात आपने पूछी है कि विकास का अर्थ क्या है। हम ग्रोथ स्टोरीज के बारे में बात करना चाहते हैं। विभिन्न क्षेत्रों में जो विकास हुआ उस पर चर्चा करने से पहले हमें और जितने भी हमारे शिक्षार्थी हैं उनको ये पता होना चाहिए कि विकास है क्या। विकास वास्तव में सकारात्मक परिवर्तन है और ये परिवर्तन कहाँ होता है? हमारे भौतिक, आर्थिक, सामाजिक और जनसांख्यिक जो घटक हैं उनमें अगर सकारात्मक परिवर्तन होता है तो इसका मतलब है हम विकास की ओर बढ़ रहे हैं। और इस विकास को हम अगर पहचानना चाहें कि विकास है कहीं पर, तो सीधी सी बात है, इसका अर्थ ये है विकास होने का कि वहाँ के लोगों के जीवन स्तर में एक उत्थान होता है, जिसे कहना चाहिए कि स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग बढ़ता है।
बढ़ती हैं जी।
और दूसरी बात, प्रति व्यक्ति आय भी बढ़ती है। विकास अगर हुआ है तो प्रति व्यक्ति आय बढ़ना निश्चित है। प्रति व्यक्ति आय बढ़ती है, लोगों के जीवन स्तर में सुधार होता है, उनके जो रहने का स्तर है वो बढ़ता है। और सबसे बड़ी बात कि उस राज्य की जीएसडीपी, सकल राज्य का घरेलू उत्पादन, वो बढ़ता है।
जी। वो बढ़ता है जी।
अगर वो घरेलू उत्पादन बढ़ रहा है तो ये इंडिकेटर है, ये एक संकेतक है कि वो राज्य प्रगति कर रहा है और राज्य में विकास हो रहा है। निश्चित रूप से जब ऐसी चीज़ें होती हैं तो रोज़गार के अवसर बढ़ते हैं, रोज़गार के अवसर बढ़ने के साथ-साथ शिक्षा की सुविधाएं बढ़ती हैं, और इन सब बातों को मिलाकर अगर हम देखें तो इसी को विकास कहते हैं। जब लोगों में ऐसा एहसास हो, ऐसी अनुभूति हो कि हम पहले से बेहतर स्थिति में पहुंच गए हैं, हमारा जीवन स्तर सुधर गया है, हमारे को साधन अधिक अच्छे उपलब्ध हो रहे हैं, सुविधाएं अच्छी उपलब्ध हो रही हैं, तो ये प्रतीक है कि वो क्षेत्र और वो लोग उस इलाके के रहने वाले विकास को प्राप्त कर रहे हैं। ये है विकास का अर्थ।
सर, आपने बहुत अच्छे समझाया कि विकास का अर्थ क्या है। हम ये कह सकते हैं कि विकास हर क्षेत्र में अगर हो रहा है तभी मिला के ही एक विकास होगा।
निश्चित रूप से विकास केवल राज्य का नहीं हो, केंद्र और राज्य मिलाकर ही विकास को प्राप्त करते हैं।
जी। मिलाकर ही विकास होगा जी।
कहीं पर केंद्र के योजनाओं से विकास होता है, कहीं राज्य अपनी योजनाओं से विकास करता है, लेकिन उससे लोगों का जीवन स्तर सुधरना चाहिए।
अपनी योजनाओं से विकास करता है। मेन ये है कि जो जीडीपी है वो बढ़ना चाहिए और जो लोगों का जीवन स्तर है वो सुधरना चाहिए।
यस, सुधरना चाहिए।
जैसे जैसे हम ये कह सकते हैं कि उन्हें बेहतर शिक्षा मिलनी चाहिए, अच्छे स्कूल्स मिलने चाहिए और मतलब जो आवागमन के साधन अच्छे मिलना चाहिए, जैसा सब चीज़ें, मतलब हर तरह का इंफ्रास्ट्रक्चर जो भी जिस भी फील्ड से उस क्षेत्र में इंडस्ट्री है, कुछ भी अगर विकास हो रहा है तो वो सब है अंतर्गत आते हैं जी।
आवागमन के साधन अच्छे हों, रेल हो, जहाज हो, ये सब चीज़ें ये विकास के अंतर्गत ही आता है,
एक और मेरे जहन में सवाल आ रहा है कि विकास किन किन घटकों पर जो है आधारित होता है?
निर्भर करता है किन पे आधारित है।
जी, आधारित होता है।
बहुत आ, मुझे लगता है कि ये सबसे इम्पोर्टेंट है। अगर हम किसी क्षेत्र का विकास करना चाहते हैं या विकास के बारे में योजना बनाते हैं तो निश्चित रूप से पहले ये चीज़ें देखनी होंगी कि उस क्षेत्र में प्राकृतिक संसाधन कैसे उपलब्ध हैं। जहां प्राकृतिक संसाधन अधिक मात्रा में होंगे, प्रचुर मात्रा में होंगे और जो आवश्यक है वो उपलब्ध होंगे, तो वहाँ विकास करना आसान है।
इसी प्रकार से मानवीय संसाधन, क्योंकि प्राकृतिक संसाधनों को अगर हमने उत्पाद में बदलना है तो हमें क्या चाहिए? उद्योग चाहिए, मशीनें चाहिए, लेकिन मानवीय संसाधन भी चाहिए। और मानवीय संसाधन तब अच्छे बनते हैं जब उनमें कौशल विकसित हो, स्किल्ड लेबर हो, स्किल्ड लोग हों। जिस क्षेत्र में स्किलनेस पे काम कर किया जा रहा है या ऐसी ट्रेनिंग उपलब्ध होती है लोगों को, वहाँ निश्चित रूप से विकास सुविधा से होता है, आसानी से होता है, तीव्र गति से होता है। इसके बाद पूंजी, पैसा।
पैसा।
पूंजी नहीं है तो आप ना तो उद्योग खड़े कर सकते हो, ना प्रशिक्षण केंद्र बना सकते हो, ना स्किल डेवलप कर सकते हो। पूंजी चाहिए। अब ये पूंजी कई तरह से जुटाई जा सकती है। विदेशी निवेश भी पूंजी के रूप में आता है।
बिल्कुल।
विदेशी निवेश आएगा तो आपका प्रदेश, आपका क्षेत्र प्रगति करेगा। देश को भी अगर बहुत बड़ा किसी योजना के लिए विदेशी निवेश की आवश्यकता पड़ती है तो हम फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट को इनवाइट करते हैं और वो पूंजी हमारे काम आती है विकास के लिए। और इन सब के बाद एक चीज़ जिसका बहुत महत्वपूर्ण है, जिस पे चर्चा कम होती है, वो होता है राजनीतिक वातावरण।
एग्जैक्टली।
अगर देश का राजनीतिक वातावरण हिंसा मुक्त है, सहयोगपूर्ण है, इच्छा शक्ति है, हिंसा नहीं है कहीं पर भी, तो और राजनीतिक स्थिरता है, सरकार निर्णय लेती है, उस पर लागू करने के लिए बची रहती है।
स्थिरता है।
ऐसा नहीं कि आज सरकार ने निर्णय लिया, अस्थिरता के कारण से अगले दिन सरकार नहीं है तो वो नीतियाँ, वो कार्यक्रम सब खटाई में पड़ जाते हैं। तो पॉलिटिकल एनवायरनमेंट जिसे कहते हैं, राजनीतिक जो वातावरण है, वो बहुत बड़ा योगदान देता है विकास में।
विकास के लिए।
और इसके लिए मैं सबसे बड़ी बात ये कहूँगा, अगर हम इस देश के विकास की बात करते हैं तो देखिए हमारे यहाँ तुलनात्मक दृष्टि से अगर हम पड़ोसी राज्यों की से तुलना करें, चाहे वो पाकिस्तान हो चाहे बांग्लादेश हो, हम बहुत शांतिपूर्ण राजनीतिक वातावरण से निकल कर आए हैं। हमारे यहाँ सत्ता परिवर्तन आम तौर से कभी भी कोई यहाँ जिसे कहना चाहिए हिंसा का सहारा नहीं लेना पड़ा, और इसलिए हमारे यहाँ वो वातावरण तो उपलब्ध है जो विकास के लिए अनिवार्य है। और फिर इसके बाद अगर आपके पास राजनीतिक स्थिरता है, राजनीतिक वातावरण सुविधाजनक है, तो सरकार की नीतियाँ और कार्यक्रम, सरकार की इच्छा शक्ति क्या है, किस तरह का विकास चाहती है, किस क्षेत्र का विकास चाहती है। और मैं बताऊं, इस बड़े देश में, विविधतापूर्ण देश में अगर हम विकास चाहते हैं तो वो संतुलित होना चाहिए और उसे कहते हैं इवन होना चाहिए, मतलब समान, हर क्षेत्र में विकास दिखाई दे। और जब आप पूर्वोत्तर राज्यों की बात कर रहे थे तो मैं आपको बताऊं, बहुत अरसे तक ये पूर्वोत्तर जो राज्य हैं ये एक कटे से रहे, विकास यहाँ अवरुद्ध रहा।
जी। विकास जी। अवरुद्ध रहा।
पूरे देश के साथ अगर ये जुड़े हुए हैं तो केवल एक गलियारा है, सिलीगुड़ी गलियारा, जो 21 किलोमीटर से लेकर 40 किलोमीटर चौड़ा है, उस गलियारे से ये सात के सात राज्य हमारे साथ जुड़े हुए हैं।
जी।
तो आवागमन के साधन उतने अच्छे नहीं थे, हवाई सेवाएँ अच्छी नहीं थी, तो उस कारण से भी वो अवरुद्ध रहा विकास। लेकिन हाँ, आज की दृष्टि, आज के अगर समय में हम देखें और उस पर दृष्टि डालें तो आज पूर्वोत्तर बहुत तीव्रता से प्रगति की ओर बढ़ रहे हैं और ये विकास दर बहुत अच्छी होती, दोहरे अंक में ये विकास दर होनी चाहिए थी, लेकिन बदकिस्मती से, दुर्भाग्य से पिछले वर्ष जो कोविड नाइन्टीन आया हमारे सभी पूरे विश्व में, जिसने विकास की दर को बाधित किया, उसने निश्चित रूप से भारत में भी और पूर्वोत्तर राज्यों में भी विकास की दर को कम किया है। और अब अपेक्षा हम कर रहे हैं कि 22-23 में विकास की दर फिर हम दो अंकों को प्राप्त करेंगे, 10% से ऊपर जाएगी और अपेक्षा तो यह है कि ये 12-13% तक जाएगी, ऐसा हम मानकर चल रहे हैं। तो पूर्वोत्तर राज्यों में विशेष रूप से मैं इसलिए चर्चा कर रहा हूँ कि ये सबसे पिछड़े हुए क्षेत्र के रूप में जाने जाते रहे, लेकिन अब बहुत से कार्यक्रमों के माध्यम से, बहुत सी नई नीतियों के माध्यम से इस क्षेत्र पर ध्यान केंद्रित किया गया है और इसके विकास को प्रगति देना इसलिए भी अनिवार्य है कि ये इसका विकास अगर होगा तो पूरे देश के विकास में ये बहुत बड़ा योगदान हो।
योगदान है। और आपने बिल्कुल ठीक कहा कि विकास सब जगह समान होना चाहिए, कोई भी क्षेत्र इवन कोई भी क्षेत्र छूटा नहीं रहना चाहिए कि अ, किसी क्षेत्र में ज़्यादा विकास हो जाए तो किसी क्षेत्र में कम विकास हो।
हाँ, इवन, इवन, हाँ, बिल्कुल समान।
इसका अ, मुझे ऐसा लगता है अगर हम दूसरे तरीके से देखें तो अगर कोई हमारे मतलब यूपी में ही अगर हम एक लें, हम यूपी में मतलब नोएडा में बैठे हैं तो यूपी में बैठे हैं, तो अगर नोएडा का ज़्यादा डेवलप हो रहा है और यूपी के कुछ और क्षेत्र डेवलप नहीं हो रहे हैं तो जनसंख्या असंतोष पैदा होता है, साथ साथ जनसंख्या पलायन भी बहुत होता है, क्योंकि रोज़गार की तलाश में और सबकी तलाश में लोग अपने दूसरे क्षेत्र में जाते हैं।
उससे असंतोष भी पैदा होता है और पलायन भी होता है, बिल्कुल निश्चित। एक क्षेत्र से दूसरे क्षेत्र में जाते ही माइग्रेशन होता ही है,
हाँ, एग्जैक्टली माइग्रेशन बहुत ज़्यादा देखा जाता है। तो ये एक बहुत अच्छी आपने बात कही कि मतलब विकास जो है हमेशा समान, संतुलित समान होना चाहिए, जो किसी भी देश के डेवलपमेंट के लिए और उस मतलब उसकी एक अपने
संतुलित और समान, बिल्कुल। मैं अगर भारत की विकास यात्रा की बात करूँ तो आप देखें 1947 में भारत स्वतंत्र जब होता है तब स्थिति ये थी कि यहाँ उद्योग ना के बराबर थे, कृषि आधारित हमारा अर्थव्यवस्था थी और यूँ कहा जाता था कि यहाँ सुई तक भी नहीं बनती।
जी। जी। जी।
हमारा कच्चा माल जो हम पर शासन कर रहे थे वो हमसे ले जाते थे, उसका पक्का माल बना के हमें बेचते थे और उससे लाभ कमाते थे। तो आज उस देश में जहाँ सुई नहीं बनती थी वहाँ जहाज़ बन रहे हैं, वहाँ हम परमाणु ऊर्जा पैदा कर रहे हैं, हम विश्व की विकासशील नहीं बल्कि विकसित अर्थव्यवस्थाओं को टक्कर दे रहे हैं। तो अगर हम देखें विकास की यात्रा को तो सबसे पहले 1950 में योजना आयोग का गठन किया गया। तत्कालीन प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू ने योजना आयोग को गठित किया कि पंचवर्षीय योजनाओं के माध्यम से हम इस देश को विकास के मार्ग पर ले जाएंगे।
और निश्चित रूप से पहला जो हमारा पंचवर्षीय योजना थी उसमें कृषि पर ध्यान दिया गया, क्योंकि कृषि आधारित हमारी अर्थव्यवस्था थी।
कृषि आधारित देश था जी।
लेकिन दूसरे पंचवर्षीय योजना तक आते आते ये अनुभव हुआ कि जब तक उद्योग विकसित नहीं होंगे कृषि भी ठीक से विकसित नहीं हो पाएगी। तो फिर दूसरी पंचवर्षीय योजना में उद्योग पर ध्यान केंद्रित किया गया। लेकिन कुल मिलाकर जब हम उन्नीस सौ इक्यानवे तक पहुंचते हैं तब तक भी हमारा विकास, हमारी जो अपेक्षा थी उस तक ठीक खरा उतर नहीं रहा था। उन्नीस सौ इक्यानवे में पहली बार इस देश में अर्थव्यवस्था में उदारीकरण का प्रवेश हुआ। नरसिम्हा राव जी की सरकार थी, अर्थव्यवस्था को उदार किया गया, विदेशों से निवेश को आमंत्रित किया गया, जो सार्वजनिक क्षेत्र के उपक्रम थे उनको निजी क्षेत्र में दिया गया। कहने का मतलब यह है कि वहां से भारत की अर्थव्यवस्था में विकास को गति मिली और सबसे बड़ा जो परिवर्तन आया वो ये आया कि हमने उदारीकरण की नीति को अपनाया, उदार अर्थव्यवस्था को हमने अपना लिया।
विकास।
मनमोहन सिंह जी उस समय वित्त मंत्री थे, तो उस समय से निरंतर फिर हम विकास की ओर अग्रसर होने लगे। तो उन्नीस सौ इक्यानवे में पहली बार ऐसा हुआ। फिर 1900 अगर हम निन्यानवे में आते हैं तो वहाँ सबसे बड़ी ज़रूरत जो थी देश को वो थी सड़कों को से जोड़ने की। तो अटल बिहारी वाजपेयी की सरकार में हमने स्वर्णिम चतुर्भुज सड़क योजना को अपनाया और चार महानगर इस देश के, दिल्ली, मुंबई, चेन्नई और कलकत्ता, इसको आपस में जोड़ दिया गया वहाँ महामार्गों के माध्यम से, राजमार्गों के माध्यम से। और आप सोच सकते हैं जब इतनी बड़ी चार देशों के, चार राजधानियों को जोड़ा गया तो इसके रास्ते में जितने बड़े शहर आते थे, गांव आते थे, उन सब में एक पहुंच बनी बड़े-बड़े शहरों तक और उन्हें पहुंच मिली अपनी जो उत्पादन है उसको बड़े शहरों तक पहुंचाने के लिए। तो इससे क्या हुआ कि विकास की जो यात्रा है वो थोड़ी तीव्र हुई और तीव्र हुई। और फिर उसके बाद अगर आप देखें, मतलब उसके बाद सड़कों का तो अब जाल बिछाया जा रहा है, पूरे देश में सड़कों का निर्माण बड़ी तेज़ी से चल रहा है। और मुझे लगता है कि सबसे बड़ी ज़रूरी चीज़ है इंफ्रास्ट्रक्चर को डेवलप करना। अगर हमारी इंफ्रास्ट्रक्चर विकसित होगा तो फिर आवागमन आसान होगा, पर्यटन को बढ़ावा मिलेगा, औद्योगिक उत्पादन एक स्थान से दूसरे स्थान पर जा सकेगा, कच्चा माल एक स्थान से दूसरे स्थान पर जा सकेगा। और ये बहुत बड़ी, जिसे कहना चाहिए उपलब्धि होती है देश के लिए कि उसकी जो आंतरिक संरचना है, उसका जो ढांचा है, सड़कों का जाल, वो बिछा होना चाहिए। और निश्चित रूप से वो काम इन दिनों में बहुत तीव्रता से हो रहा है। वर्तमान सरकार में वो काम तीव्रता से हो रहा है।
अब अगर आप इस विकास यात्रा को और अगर ढंग से देखें तो मैं आपको बताऊँ कि जब ये योजना आयोग 2014 में एनडीए की सरकार बनती है तो योजना आयोग को निरस्त कर दिया जाता है। और ये महसूस किया जाता है कि इसकी जगह हमारे पास एक ऐसी संस्था होनी चाहिए जो विकास को बड़े नज़दीक से देखे और उसके साथ काम करे।
काम करें।
तो नीति आयोग बनाया गया 2014 में। नीति आयोग का सीधा एनआईटीआई का अर्थ है national institution for transforming India, Bharat को बदलने का एक राष्ट्रीय संस्थान। तो नीति आयोग बना। और भारतीयों को बदलने का मतलब क्या है कि जो इसकी वर्तमान स्थिति है इससे बदलकर इसको एक विकसित देश के रूप में परिवर्तित किया जाए। तो नीति आयोग इस समय योजना आयोग के स्थान पर नीति आयोग काम कर रहा है। और वर्तमान में हम देख रहे हैं कि हमारा देश विकास के पथ पर निश्चित रूप से बहुत आगे होता अगर ये कोविड 19 नहीं आता। और दूसरी बात मुझे कहनी पड़ रही है कि हमारी सीमाओं पर जो हमारे पड़ोसी देश हैं वो कोई ना कोई उत्पात करते रहते हैं, जिससे हमारे देश का विकास बाधित होता है, अवरुद्ध होता है और उसकी गति कम होती है, चाहे वो चीन की ओर से हो और चाहे वो पाकिस्तान की ओर से हो। लेकिन ऐसा समय समय पर होता रहा है, उससे हमारे विकास की दर थोड़ी बाधित होती है। और अगर अब हम सीधे सीधे नॉर्थ ईस्ट की बात करें तो नॉर्थ ईस्ट में सात बहनों के नाम से सात राज्य हैं।
नॉर्थ ईस्ट की बात करें जी। जी।
असम, अरुणाचल प्रदेश, मिजोरम, मेघालय, मणिपुर, नागालैंड और त्रिपुरा। ये तो सात बहनों के नाम से प्रख्यात हैं, ये राज्य हैं पूर्वोत्तर के। लेकिन अब इसमें सिक्किम को भी सम्मिलित कर दिया गया है, तो आठवां राज्य वो बन जाता है और अष्टलक्ष्मी के नाम से इसको अब हम कहने लगे हैं। तो इन क्षेत्रों में जो विकास है वो इसलिए बहुत महत्वपूर्ण है कि ये क्षेत्र आर्थिक रूप से पिछड़े हुए माने जाते रहे हैं और यहाँ विकास की बहुत बड़ी आवश्यकता अनुभव की जाती रही है। और यहाँ पर विकास इसलिए आसानी से नहीं हो पाया क्योंकि इसकी टोपोग्राफी जो है इस क्षेत्र की, जो स्थलीय आकृति है, वो ऐसी है कि यहाँ विकास का कोई भी काम करो उसकी कास्ट बढ़ जाती है, उसकी कीमत बढ़ जाती है। कारण क्या है? एक तो सामान को लाना ले जाना, उसके लिए वो साधन नहीं है तो उसकी कास्ट बढ़ जाती है। दूसरा, वहाँ पर स्किल्ड लेबर जो है वो उपलब्ध नहीं है। इन क्षेत्रों में स्किल्ड लेबर उपलब्ध नहीं है और स्किल्ड लेबर जब उपलब्ध नहीं है तो बाहर से अगर लेबर आएगी तो उसकी कास्ट ज़्यादा हो जाएगी।
उसकी कॉस्ट ज़्यादा हो गई।
तो यहाँ विकास अपेक्षाकृत देश के और भागों से महंगा पड़ता है।
वैसे भी जैसा आपने कहा कि उसके जोग्राफिकल जो लोकेशंस हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती हैं कि समय समय पे पहाड़ियाँ खिसक जाती हैं और वर्षा भी बहुत है, वो सब इश्यूज भी हैं क्या?
हाँ। बिल्कुल इश्यूज हैं और वो इलाके डिस्टर्ब भी रहे हैं, चाहे मिजोरम रहा हो, चाहे नागालैंड रहा हो, अलगाववादी प्रवृत्तियाँ भी रही हैं।
वो सब डिस्टर्ब भी रहे हैं। जी। जी। फिर
और सबसे बड़ी बात, रणनीतिक दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण क्षेत्र है। एक तरफ चीन का बॉर्डर लगता है, एक तरफ म्यांमार है, एक तरफ बांग्लादेश है, एक तरफ नेपाल है। हम चार पांच देशों के साथ अपनी सीमाएं साझा कर रहे हैं, तो वो स्ट्रेटेजिकली बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। रणनीतिक दृष्टि से अगर यहाँ विकास नहीं होगा तो फिर हम कमज़ोर लोगों को बचा नहीं पाएंगे। तो इसलिए बहुत ज़रूरी है वहाँ का विकास, और ये रणनीतिक दृष्टि से भी बहुत ज़रूरी है, जिसको अब हम बहुत तेज़ी से कर रहे हैं।
जी।
मैंने बताया कि एक जो संकट रहा कि हमारा इनसे जुड़ाव जो है एक गलियारे से ही है, सिलीगुड़ी गलियारा कहते हैं, और उसकी चौड़ाई केवल 21 से 40 किलोमीटर की है।
गए हैं जी।
लेकिन उसके साथ जुड़ाव कोई ऐसी बात नहीं है। अब तो हवाई जो संपर्क है उसको बढ़ाया गया है, सड़कों का जाल बिछा दिया गया है, राष्ट्रीय राजमार्ग खूब बना दिए गए हैं, और आंतरिक सड़कें भी बहुत विकसित की गई हैं, उनका नवीनीकरण किया गया, उनका सुदृढ़ीकरण किया गया है, चौड़ीकरण किया गया है, ताकि आपस में संबंध भी और संपर्क भी अच्छे बन सकें। और एक बात जो और मैं कह रहा हूँ कि रेल मार्ग को भी जोड़ा गया है और हाँ, और इंटरनल वाटरवेज पर भी अब काम चल रहा है कि जहाँ जहाँ नदी है, जहाँ हम नाव से या और किसी साधन से जल मार्ग का प्रयोग कर सकते हैं तो सबसे सस्ता है ये, तो उसका प्रयोग भी अब बढ़ाया जा रहा है।
जोड़ा गया है और टूरिज्म को बहुत प्रमोट किया जा रहा है वहाँ के। काम जी।
तो इन सात राज्यों और आठवां मैंने सिक्किम बताया, इन राज्यों की अगर हम विकास गाथा को हम शेयर करना चाहें तो मैं आपको बताता हूँ कि ये जो क्षेत्र है ये असल में जो साउथ ईस्ट कंट्रीज़ हैं उनका प्रवेश द्वार।
आपको रोकूंगी सर, विकास यात्रा तो हम सारे ही रीजन की करना चाहेंगे, बात करना चाहेंगे, लेकिन जितना टाइम मिलेगा उस टाइम के अकॉर्डिंग हम जो है बात करेंगे।
मैं, मैं बिल्कुल बात कर लूँगा,
लेकिन हाँ, नॉर्थ ईस्ट पे पहले आप शुरू मतलब कर सकते हैं, क्योंकि नॉर्थ ईस्ट इस टाइम बहुत अहम है और लोगों को पता भी होना चाहिए कि वहाँ किस तरह का विकास हो रहा है या किस तरह के विकास की वहाँ ज़रूरत है और किस तरह के वहाँ पे जैसे आपने बताया कि बहुत सारे ट्रांसपोर्ट के भी अच्छा किया जा रहा है, वहाँ पे सड़कों के जाल बिछाए जा रहे हैं और अब तो एयरपोर्ट्स भी बहुत वहाँ पे चले गए आ गए हैं।
बिल्कुल। मैं आपको बताऊं, अगर आपने बात छेड़ी है तो 12 एयरपोर्ट उड़ान के अंतर्गत वहां पर विकसित किए जा रहे हैं।
जी। विकसित किए गए हैं।
तेजू नया एक एयरपोर्ट वहाँ तय हुआ है बनना, तो मतलब एयरपोर्ट बनेंगे तो आवागमन आ, और हाँ
जी। टूरिज्म को हाँ प्रमोशन मिलेगा और तो वहाँ की इंडस्ट्री बहुत सारी डेवलप होंगी।
आप देखें, हम बात जब करेंगे एक एक राज्य की तो इन सब चीज़ों पर हमारी दृष्टि रहेगी कि हम हर क्षेत्र में बता सकें कि वहाँ क्या है।
जी। जी। जी।
पहली बात मैं बताऊं कि ये सबसे प्रॉस्पर हो सकता है, सबसे खुशहाल क्षेत्र हो सकता है, क्योंकि यहाँ पर प्राकृतिक संसाधनों की बहुतायत है।
जी बिल्कुल।
यहाँ वर्षा जल की कमी भी नहीं है और वन बहुत हैं और कुछ ऐसे जो औद्योगिक परिवर्तन के लिए सामग्री, कच्चा माल जिसे कहते हैं, वो भी यहाँ पर उपलब्ध है। लेकिन यहाँ अभी तक बहुत बड़े बड़े उद्योग स्थापित नहीं हुए और कारण उसका स्पष्ट है कि उसके कारण में वही था कि सड़कें और आवागमन के साधन नहीं थे। लेकिन अब अगर हम देखें तो इस समय वहाँ क्या क्या हुआ है। एक तो बहुत सी डेवलपमेंट एक्टिविटीज़, मैं आपको बताऊँ नॉर्थ ईस्ट के लिए ख़ास तौर से एक काउंसिल गठित की गई थी उन्नीस सौ इक्यानवे में। उन्नीस सौ इक्यानवे में इसे कहते हैं नॉर्थ ईस्ट काउंसिल एनईसी, या आप यूँ कह सकते हो कि पूर्वोत्तर परिषद, उत्तर पूर्व परिषद का गठन किया गया उन्नीस सौ इक्यानवे में।
जी।
और ये नोडल एजेंसी है, सबसे मुख्य शीर्ष एजेंसी है जो इस पूरे क्षेत्र के विकास का दायित्व संभालती है। फिर 2001 में, उन्नीस सौ इक्यानवे में तो वो था, 2001 में उत्तर पूर्व के इन राज्यों के लिए एक मंत्रिमंडल का गठन किया गया और उस मंत्रिमंडल को भी यही जिम्मेवारी दी गई जो नॉर्थ ईस्ट की थी, नॉर्थ ईस्ट काउंसिल की थी, कि आपको भी इस क्षेत्र के विकास पर ध्यान केंद्रित करना है।
जी।
और एक ऐसी सहमति बनी कि प्रत्येक मंत्रालय अपने बजट का कम से कम 10% पूर्वोत्तर राज्यों के विकास के लिए खर्च करने का बजट बनाए। तो इस तरह से 2001 के बाद इस पर पूरा ध्यान केंद्रित हुआ, जहां मंत्रिमंडल बना वो भी, और जो उत्तर पूर्व परिषद थी जिसे नॉर्थ ईस्ट काउंसिल कहते हैं, उसने भी इस पर ध्यान दिया और योजनाएं बनाई और उस पर काम हुआ। आपको बताऊं कि सबसे पहला काम विजन 2020 बनाया गया। मतलब हमारे विजन में है क्या, दृष्टि क्या है हमारी, हम किस तरह का विकास चाहते हैं, हम वहाँ पर क्या क्या। तो विजन 2020 के गठन के बाद अब देखिए बहुत कम समय में उस विजन को हमने साकार करने की कोशिश की है। मैं आपको नॉर्थ ईस्ट के बारे में ही बता रहा हूँ कि इस समय 10,000 किलोमीटर की कंस्ट्रक्शन का काम चल रहा है, निर्माण का काम, 10,000 किलोमीटर सड़क के निर्माण का काम चल रहा है पूर्वोत्तर के सभी राज्यों में। 77 ब्रिज बन रहे हैं, 77 ब्रिजेस ऑन ब्रह्मपुत्र और जो, और जो नदियां हैं। ये ब्रिज बनाने का लक्ष्य तो वही है कि आवागमन हो, एक दूसरे के साथ संपर्क बने।
डेवलपमेंट।
और लगभग लगभग आप ये देखें कि 12 इंटर स्टेट बस टर्मिनस अब आप माने सात राज्यों में बारह अंतरराज्यीय एक राज्य से दूसरी जाने में बसों का टर्मिनल भी विकसित वहाँ हो रहे हैं। तो ये बहुत मोटी सी बात है कि जहाँ दस हज़ार किलोमीटर सड़क का निर्माण हो रहा है, नई सड़कों का निर्माण दस हज़ार किलोमीटर बहुत होता है, आप समझ सकते सत्तर ब्रिज बन रहे हैं, पुल बन रहे हैं, कहीं पर वो ब्रह्मपुत्र पे है या और छोटी छोटी जो नदियाँ उन पर बन रहे हैं और बारह इंटरस्टेट बस टर्मिनस विकसित किए गए हैं।
जी।
इससे वहाँ का विकास सुनिश्चित होगा। और मुझे लगता है कि जो north east road sector development scheme है और प्रधानमंत्री ग्रामीण सड़क योजना है, इन दोनों ने भी मिलाकर कुल आपस में वहाँ सड़कों का जाल बिछा दिया है। तो ये एक बहुत बड़ी सुविधा वहाँ के क्षेत्र को उपलब्ध हुई है।